गुड मॉनिंग साथियों कैसे हैं आप सभी आपकी जीरो लेबल की गडित की कलास खतम हो चुकी उसके बाद आपने देख लिया होगा डीलेट की थार्ड समेश्टर मैथ और उसके बाद हम आते हैं फास्ट समेश्टर की मैथ ले करके साड़े छे बजे से तो चलिए आज आ पानी में पानी रूक नहीं सकता बस आप बर्फ बनने तक हांसला तो बना के रखो जी हां बिल्कुल आसंभो को भी संभो बनाया जा सकता है अगर धैर बना के रखें और परिसरम के साथ चले लिए डीलेट की चौदा नंबर क्लास है पंदरा नंबर आपने कल देख लिया सत्यूं वो नया चैप्टर था उससे इससे कोई मतलब नहीं यह मत सोचिएगा कि पंदरा नंबर पहले क्यों पढ़ा दिया चौदा नंबर बाद में ठीक ना उसका रीजन था कि जो एसिस्टेंट साहब है जो यह सिस्टम नोट करके रखे थे कौन से कलास चली है कौन सी उन्होंने गलती से इसको मार कर दिया था कि यह चल चुकी है लेकिन बाद में आप लोगों ने जब कंपलेंड किया तो मालूम चला यह तो केवल वैसे कागजों में चल गई हकीकत में नहीं ठीक तो आज हम बात करने वाले हैं अपवर्तक की और अपवर्त की देखिए यह जब बहुत ध्यान से समझना पहला नंबर है अपवर्तक अपवर्तक को विभाजक भी बोलते हैं गुडणखंड भी बोलते हैं और इसको कभी-कभी फैक्टर भी कहा जाता है मतलब अंग्रेजी वर्ड में ठीक है और इसको डिवाजर भी कहा जा सकता है इसके आलामा आपको कंफर्म कर दें कि अपवर्तक आप पहचाने के कैसे हैं देखिए अपवर्त को यहां से हटा दीजिए तब आप इसको समझी अकेले में मज़ा आएगा ठीक जैसे हमने लिखा 16 अब इसके आगे लिखतू है एक दो चार आठ और 16 तो यह क्या हुआ पता है यह सबी नं खंड है 16 के अपवर्तक हैं बात समझ में आई ना हाँ यहां से आप 16 को हटा सकते हो चाहे तो मतलब समझना यानि कि इसको काट सकते हैं इन नंबरों से एक परकार से आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो ठीक है कुडन खंड या फिर यहां से अगर आपको कम समझ में आ रहा हो तो आप इसको और अच्छे से अभी समझ लेना आगे चलते हैं तो ठीक है जैसे साथियों अगर हम आपको बताएं एक परकार से अपवर्तक का मतलब वो होता है कि जिन जिन संख्याओं से दी गई संख्या पूरी तरह कट जाए वो उसके अपवर्तक होते हैं जैसे 16 एक से फूरता कटशाएं जैंगी दो से कटशाएंगी चाही पूरी से और 16 यह अपवर्तक हैं ठीक यह बात समझ मैं इसके अलामां आगर हम बात करें आप अपवर्त की देखिए अपवर्त समझ ना अपवर्त का मतलब क्या होता? इसके लिए हम छोटा फन नंबर लेंगे, बड़ा फन नहीं दोनों में अंतर समझ लोगे तो कभी न भूलोगे और लेकिन हम एक एक अगर किलीर कर दें तो ज्यादा मजा आएगा पहले चलिए अपवर्तक को अभी और अच्छे समझते हैं ये संख्या है? ये क्या है? अपवर्तक है? देखिए, ध्यान देना जैसे हमने संख्या लिख दिया यहाँ पर 20 अब अगर हम 20 के अपवर्तक की बात करें तो मतलब 20 जो है वो किन-किन संख्याओं से पूरे तरह कड़ जाएगी वो इसके क्या होंगे अपवर्तक होंगे जैसे 1 हो गया, 2 हो गया, 3 तो होगा नहीं 4 हो गया, 5 हो गया, 7, 8, 9, 10 हो गया और एक लाश्ट में 20 यह सबी क्या है, यह सबी संख्या 20 के अपवर्तक है यह सबी क्या है, इसके फैक्टर है बात समझ में आई ना हाँ, यहाँ पर हम थोड़ा सा और भी आपको क्लियर कर दे अभी पूरा देखना, कलास को भागना मत इस तरह से आप किसी भी संख्या के अपवर्तक कर सकते हो जैसे अगर हमने ले लिए 50, 50 के अपवर्तक तो एक से भी 50 पूरा कट जाएगा, दो से भी कट जाएगा अगर आप देखो तो 5 से भी कट जाएगा, 10 से भी कट जाएगा और यह 50 से भी कटेगा मतलब ये 50 के अपवर्तक हैं ये सबी बात समझ में आई ना और अभी अपवर्तक के बारे में हम आपको और अच्छे से बता देते हैं कोई भी नंबर आप ले लो 32 32 देखो एक से कटेगा पूरी तरह 2 से कटेगा 4 से कटेगा 8 से कटेगा और 16 से कटेगा और 32 से कटेगा मतलब 32 के ये इतने सारे अपवर्तक हैं अब अपवर्तक की कुछ प्रपोर्टी आपको लिखवा देते हैं इसके गूर्ड पर गूर्ड कलास को अभी तुरंद लाइक करके पीवियर स्टेडी लहबाद को यूटूब पर सब्सक्राइब कर लिजिएगा और अनेकेडमी पर फालो और फेस्बूक पर भी फालो और लाइक करिएगा देखें इनके कुछ फीचर हमने लिख दिये हैं अपवर्तक के कुछ गुण पहला नंबर तो संख्या जो एक होती है ना अंके एक एक परतेक संख्या का अपवर्तक होता है आपने देखा होगा एक जो है हर एक संख्या के अपवर्तक में हमने लिखा था है न किसी संख्या का परतेक अपवर्तक उस संख्या का पूर्ण विभाजक होता है जैसे अगर मैंने कहा कि 8 का पॉर्तक 2 है और 4 है तो क्या होगा 8, 2 और 4 दोनों से पूरी तरह से विभाजित होगा मतलब completely divide होगा 0 से पर आएगा तीसरा परतेक संख्या ये स्वयम का पॉर्तक होती है जैसे 16 का पॉर्तक कहा तो 16 का एक पॉर्तक 16 भी होगा 8 भी होगा, 4 भी होगा, 2 भी होगा लेकिन 16 भी उसका पॉर्तक होगा किसी दी हुई संख्या के पॉर्तक की संख्या सीमित होती है जैसे कि मैंने कहा अगर आपको चलिए 4 के पॉर्तक बताइए तो चार के अपवर्तक एक दो और चार होते हैं बस बाकिया और नहीं होते हैं कि अनंद होते हैं निश्चित होते हैं ठीक ना किन-किन संख्याओं से कटेगी वो संख्या ये कन्फरम होता है किसी संख्या का परतेक अपवर्तक उस संख्या से छोटा या उसके बराबर होता है किसी भी संख्या के अगर अपवर्तक की बात करें तो उस संख्या से छोटा होगा या फिर उसके बराबर होगा बस इससे जादा नहीं होगा ठिक ना जिसे 16 काफ़ तक 16 तक हो सकता है 16 से 20 कभी नहीं हो सकता है चलिए आपअवर्त की बात करते हैं साथियों दूसरा वरड होता है आपवर्ते अपवर्ते क्या होता है आपवर्ते को दूसरे वरड में गुडज बोलते है क्या बोलते हैं गुड़ज इसको इंग्लिस में multiple कहा जाता है इसका मतलब समझना ये नीचे हिंदी में लिखा गया है पहले देख लिजिए फिर आपको समझा देते हैं ये कोई संख्या अथवा बेंजक किसी अन ने दी गई संख्या अथवा बेंजक से पूर्टा विभाजित हो जाए तो पहली संख्या अथवा बेंजक को दूसरी संख्या अथवा बेंजक का अपवर्ते कहते हैं इसका मतलब समझना आपको नीचे नहीं दिख रहा होगा लेकिन हम आपको दिखा देते हैं वीडियो को रोख करके जल्दी सी इन बातों को लिख लीजी आप फिर स्क्रीन साथ ले लीजी ठीक ना ये बात हम बार बार नहीं बताएंगे जैसे हमने कहा 8K अपवर्थ है तो प बोलें मतलब वही गुड़ज जो मैंने कहा ना गुड़ज यानि कि इस संख्या से जो जो संख्याएं पूरी तरह कट जाएंगी वह सभी क्या होंगी इस संख्या के अपवर्थ होंगी मतलब 8K अपवर्थ 8 भी है 8K 16 8K 24 32 है यह सब हैं मतलब समझ गये ना तो कुछ संख् को दिखा देते हैं इनकी अपवर्थ भी दिखा देते हैं आप ध्यान से देखना चलिए जल्दी से कालम बनाएए एक तरफ लिखिए संख्या और दूसरी तरफ लिखिए अपवर्थ है ठीक ना तुरंद और उसके पहले अभी तक आपने पीवियर स्टेडी को इंस्ट्राग्राम जानते हुना जहां बहुत कुछ सेर होता है वहीं पर वहां पर भी फालो कर लिखिए अगर अपवर्थ की बात करें तो आप लिख सकते हो कौन-कौन सा नंबर हो जाएगा चार का अपवर्थ की बात हो रही ना मतलब कि यह जो है किस से किस से या फिर इ इसे चार कट जाएगा आठ हो जाएगा शोला है ना बारा मतलब समझगे होंगे ना अगर हमने का सोला का पवर्थ है इससे बड़ा ही होगा शोला बात तीस के अर्दालीस चौसाट आदी यह क्या है फोर सिक्स्टीन के अपवर्थ हैं यह सब इससमझ गे ना उमीद करते हैं आप समझ गे होंगे इसके आगे अगर हम बात करें अपवर्थ में तो अब आप समझ गे होंगे परिभासा भी देख लिए आप हाँ तो थोड़ा सा हम आपको और आगे बता देते हैं इसमें विश्त्रित अध्यान में पूरा देखना ध्यान से साथियों यह हो गया अपवर्थे इसके बाद डेफिनीशन भी देख लिए आप मतलब भी समझ लिए अपवर्थे के बारे में थोड़ा सा दोचाल लाइन देख लिजिए कोई संख्या अपने पर प्रतेक अपवर्थक की अपवर्थे होती हैं देख़िए अपवर्थक और अपवर्थ में अंतर हैं दोनों के बारे में हमने अच्छे से बता दिया कोई भी संख्या अ और लेकिं किसी भी संख्या ऑजो पर्ते अधोड़ा को वह उसके बड़ाया व्यकल में सबस्क्राइब और सज्ब्क अपवर्ट में फियुक्व 152 होती असीमित होती कोई निष्चित नहीं होती है लेकिन अपवरतक को संख्यार निष्चित होती थी और वो कैसे होती थी वो भी मैं आपको दिखा दिया हूं हो गया edited modeling प्रन्त हो गया या फिर video करके अगर आप नहीं लिख पाते हैं मिता देते हैं पहले तो आप video फ़ड़ा पीछे करके फिर से समझ लें ठीक ना बातों को समझें देखिए असीमित कैसे होती है अपवर्ते साथियों जैसे हमने लिखा अपवर्त में और इधर हमने लिखा अपवर्ता अपवर्त एधर हमने एक संख्या लिख दिया 4 है अब यह बताएं चार से कौन कौन सी संख्यां कट जाएंगी भाई 4 से 4 कट जाएगी आठ भी कट जाएगी बारा भी कट जाएगी हैना 16 भी कट जाएगी तो यह बारा आप कहोगे 40 तक चार धाम 40 तक लेकिन 44 भी तो कटेगी इस तरह से आप बढ़ते जाओगे कहोगे 100 तक 104 भी तो 4 से कटेगा फिर 108 भी कटेगा ऐसे से जाओगे क्या होगा यह अनन्त होगा निश्चित नहीं है कि 4 से कौन कौन सी संख्याइं कटेगी बहुत सारी है लेकिन अगर हमने कहा 4 किस की संख्या से कटेगी 4 कौन कौन सी संख्याओं से पूरी तरह से कटेगी तो वो क्या है 1 है 2 है और 4 है देखे इनकी आवकाद सामने आ गई अगर 4 को देखे तो 4 केवल इन ही 3 संख्याओं से पूरी तरह कटेगी बस लेकिन अगर इससे कटनी की बात बोलें तो अनंत हैं सेम हो ऐसे जैसे आप दूसरों की हजारों गलतियां निकाल सकते हैं लाकों गलतियां उसके अंदर आप खोच के निकाल के दे सकते हैं लेकिन अगर कहा जाए कोई गलती को आप उसकी दूर कर दी हैं इसमें जो कुछ बच रहा है वह समापो वर्तक की और और समापवर्त की और नहीं तो साथिए हमें ये चीजे हम आपको यह भी इसमें बता देंगे डॉनों की चाहिस नहीं बता देती है चली लेकिन दोनों में अंतर होता है देखे इसमें आपने सुना होगा HCF मात्म समापवर्थक सुना है ना तो जैसे आपवर्थक होता है वैसे इस समापवर्थक भी होता है जैसे इधर देखना दोनों में अंतर समझ लेना समापवर्थक का कांसेप्ट समझना समापवर्थक देखना समापवर्तक का मतलब समझना देखे साथियों जैसे आपवर्तक आप पढ़ चुके हो अगर हमने कहा कि संख्या 4 क्या पवर्तक बताईए तो 4 किन-किन संख्याओं से पूरी तरह से कटेगी मालूम है आपको 1 है 2 है और क्या है 4 है अगर हमने कहा देखे समापवर्तक या समापवर्त में दो या दो से अधिक हंको होने चाहिए अकेले का नहीं होता है अपवर्तक या समापवर्त है अकेले का होता है यहाँ पर देखो समापवर्तक कहने का मतलब अगर इसका संदी भी छेद करोगे तो सम अपवर्तक होता है अब कौन सी संदी है मुझे तो नहीं मालूम है लेकिन करके देख लेना इसका मतलब होता है सम अपवर्तक तो भाई सम अपवर्तक एक का नहीं होगा के लेगा दो का होगा जैसे हमने लिखा 2 और 4 अब 2 और 4 की अगर समापवर्तक की बात करें मतलब वो संख्या जिसे से ये दोनों कट जाएं तो वो क्या होगा एक होगा और एक दो होगा बस यानि कि इनके समापवर्तक एक और दो होगे बस बाकी नहीं होगे चार भी हो सकता है कुछ लोग कह रहे होगे लेकिन चार से दो तो नहीं कटेगा ना किवल चार ही कटेगा इसलिए नहीं होगा समझ गए ना तो ये अपवर्तक है वो समापवर्तक है ये अंतर होता है कांसेप्ट समझ गए होगे आप ना, अभी कुछ कम समझ में होगा तो आगे भी देख लो लगे हाथ काया लिए छूटने पाए कुछ देखिए जैसे अगर कोई भी हम अंक की बात करें अपवर्तक और समापवर्तक में जैसे हमने लिखा सोला अब सोला कौन-कौन सी संख्या से पूरी तरह कटेगी एक से कटेगी, दो से कटेगी, चार से कटेगी आठ से कटेगी और सोला से कटेगी लेकिन अगर समापवर्तक की बात करें इसमें हमने लिख दिया सोला और बतिस आप बताईएं वो कौन कौन सी संख्याएं हैं जिससे 16 भी कड़ जाए और 32 भी कड़ जाए इसमें केवल और केवल एक को देखना है देखिए अगर आप कहीं अकेले होते हैं जाते हैं तो बहुत आराम से भूमता हल सकते हैं बहुत खुशी खुशी रहते हैं अगर आप जहमेला लेके गए चिलू बिलू या फिर और किसी को लेकर के गए तो फिर थोड़ा सा लफड़ा हो जाता है बात समझ रहे हो ना मतलब जैसे अगर हमने ले लिया 32 तो 32 से 32 तो कट रहा लेकिन 16 नहीं कट रहा है इसलिए क्या करेंगे उसका भी ख्याल रखना होता है तो सेम एक प्रकार से इसको ऐसे समझ लो जैसे आप तीन मित्र कहीं गए हो और रास्ते में आपको आटो पर बैठना है मतलब कहीं आटो चेंज करना है और सन्योग बस उस आटो में केवल एक ही सीट है एक ही सीट बची बाकी भरी है और आप तीन लोग हो तो बताई आप Generation सोब हो साथ ले चलना घकन है तो इन में अगर गया तो एक हो जाएगा चुकि एक सभी के लिए कमटे वल ऐग hai 25 हो जाएगा चार भी हो जाएगा आठ भी हो जाएगा यह sì समापवरत हैं वी यह किसुला की अगरुछ करें तो हो बत्तिफ नहीं होगा है क्यों कि 32 32 का तो हो जाएगा लेकिन 16 का नहीं होगा साथी इफ लिए बत्रिफ नहीं होगा हां अगर इसी में आपको HCF निकालना हो तो हाइस्ट कामन फैक्टर जिसके लाष्ट वाला अंग को उत्तर हो जाएगा क्योंकि यह सब हमने क्या लिखा है लेकिन हाइस्ट कामन फैक्टर बड़े से बड़ा फैक्टर 16 है अगर इसका मासा बोलें इंतिजार करना पड़े हाइनका तो देखिएगा साथीयों समापवर्तक व म्हाइं थोड़ासा हटके है और अपवर्त की है कि अधार है नहीं नहीं कि हैं अपवर्त नहीं है इसलिए खिए पैज हम अपर्द कर मतलब संभन अपवर्ते जैसे अपवर्त की हुदॉस्त होते हैं वैसे अगर हम सम अपवर्थ की बात करें तो यह हो जायागा सम धन कि अपवर्थ है ना समझना कि साथियों जैसे अगर हमने नंबर ले लिया यहां पर साथ साथ के अगर अपवर्थ की नी की बात करें तो अनंत फोंगे है क्यूं कि आनंत संख्याhh 7 से कड जाएंगी यह निय bathing कि दखऊ सट्थार फिर सत्थार तर दश्थार तर रहाफ्य देख कर दोगे कि 12 ऄंटें देखो यहां हमने लिख दिया साथ अर्यहां पर लिख दिया माल्यों छाउदा लिख दिया अब यह बताईएल कोई ऐसा अंक इमें जुए इन दोनों से कट जाए दोनों से कट जाए तो वह क्या होगा फाला नम्बर तो 14 साथ नहीं होगा चोड़ दो अब चुकि साथ साथ से कट जाएगा चावदाफ नहीं कटेगा दोनों को देखना है जैसे मैंने कहा अगर आप आप जाते तीन लोग साथ में आटो एमेगे टक्सी में एक ही जगा है तो आप नहीं बैठे हो लेकिन अगर आप अंकेले होते तो बैठ जाते तो मतलब सब का ख्याल रखना है यह कट जाएगा ठीक है अगर देखें 28 यह भी कट जाएगा इन दोनों से कट जाएगा ना उसके आगे अगर चले 56 यह भी कट जाएगा उसके आगे चले तीन अठे 24 तीन दुन अच्छा दो आठ चौरासी यह भी कट जाएगा इस तरह से आप आगे बढ़ते चले जाते हो पत्त समझ में आई ना यह क्या हो गए समापवर्त हो गए समापवर्त हैं ठीक क्या हो गए समापवर्त हैं किसी भी संक्या के समापवर्त भी अनंध हो सकते हैं लेकिन जब लегुत्व समापवर्त बोलता है तो ल demographics समापवर्त मतलब least common multiple लासा जी इसे बोलते हैं तो लासा में यह 14 अंसर हो जागा सबसे पहला वाला क्योंकि सबसे छोटे फे चोटा लिया जाता है बाद में तो बहुत सारे हैं लेकिन LCM का मतलब होता है सब फे छोटे फे छोटा वाला तो यह इसका concept था जो कि आप समझ गए हो इसमें कुछ question answer भी हम आपको बाद में करवाएंगे उसको तो देख लेना चलिए अभी बहुत सारा टाइम में आपके पास टेंसा नहीं लेना है बस देखते रहें अगर अभी तब कलास को लाइक नहीं के तो तुरत जल्दी से तुरंद लाइक करिए देर मत करिए देखे साथियों चलते चलते इन सभी answer को आप note करके रख लिजिए मतलब यह homework है आप सभी के लिए students के लिए ठीक है इसको करके बताना हो गया note कर लिए जल्दी करिए screen start ले लिजिए तुरंद हो गया ना चलिए अब यह class यहीं पर खतम होती है अगली class आपकी 7 बज़े से सुरू हो चुकी है जिसका नाम है SSC RRB Tech Seated के लिए competition की math जिसमें आप पढ़ रहे हैं अनुपात और समानुपात तो class को ध्यान से देखना और पूरा देखना जो लोग DLT का पर्थाम semester का complete math घर बैठे सीखना चाहते हैं वो लोग हमारी BIP सुधा का भी लाब ले सकते हैं उनको WhatsApp पर ये सारी classे मिलेंगी क्योंकि YouTube पर आपको काफी खोजना पड़ता है नहीं मिलती है है ना कुछ classे गायब हो जाती है कभी मिलती है कभी नहीं मिलती है उनके लिए ये हम number दे रहे है जो की phone पे का भी number है Google पे का भी है और WhatsApp का भी number है इस पर वो message कर सकते हैं और किस Facebook पर लाइक और फालो करिए Twitter आप चलाते होंगे बहुत सारी Selfie Post करते हैं लोग कोई मुह इदर निकाल के कोई उधार को निकाल के वो सब मत करिए या फिर करते रहे है जिसका सौक है भाई किसी को मरोक नहीं सकते हैं लेकिन आप चाहें तो आप यह कलास भी देख सकते हैं जो मैंने अभी कहा था कि परिंदों को मंजिल मिलेगी यह उनके फैले हुए पर बोलते हैं और आगे वो लोग रहते हैं अक्सर खामोस जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं तो साथियों जो लोग बहुत सारी Selfie Post करते हैं बहुत सारी अच्छे ची बात लिखते रहते हैं उ अगर वो अच्छा खासा करेंगे काम तो उनका परचार तो दुनिया खुदी करेगी तो आज की इनी बातों के साथ जैहिंद अगली कलास के लिए साथ वज़े से उपस्तित हो यह competition की मैत के साथ TT SSC RRB सभी के लिए महत्तपूर्ण होगी competition की मैत बिहार की Constable परिक्षा उ आ तो के लिए